ब्लॉग बॉस्टर मुवीज देखने के लिए सब्सक्राइब करें एने स्टूडियोज और बेल एकान दबाई करें एकान पहाव मुवीज यॉसरा एकान दबाल से छीमटर हुआ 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 हु रगु काका, रगु काका, रगु काका, रगु काका, रगु काका, क्या हुआ? आपकी रड़की के पीछे एक बंडा पड़े हुए उनसरस्का, रगु काका, कर रगु के विषड़े हुए पीछा. ख़वराव नहीं रगू, हमने तुम्हारी रिपोर्ट लिख लिए और तुम्हारी बेटी का प्यान दिले लिए हम तुम्हें यकीन दिलाते हैं कि जिन लोगों ने तुम्हारी बेटी की इजद लूटी है वो बच नहीं सकते हैं लेकिन वो बहुत अमीर आद्मी के बेटे हैं कानून की नजरों में अमीर खरीब सब बराबर हैं अगर उन लोगों ने गुना किया है तो सजा जरू में लेगी सब ठीक हो जाएगा रगो पुलिस तो अपना काम करेगी लेकर एक आदमी और भी है जो हमेशा गरीबों की मदर करता रहता है कौन है वो आदमी राजेश्वर रगो उठो रगो आज के बाद तुम किसी के सामने सर नहीं जुकाओगे किसी के सामने हाथ नहीं जुड़ोगे जब भी गरीब ने सर छुकाया अमीर उसको ठोकर मार दी जब भी उसने हाथ जोड़े इन तौलत वालों ने उसके हाथ काट दी है उठो रगो तुम्हारे साथ इंसाफ जरूर होगा कां थे वो लोग इस शहर के सबसे अमीर और इजद्दार खांदान के लड़के हैं नाम अर्च जर खांदान के लागो इस शहर कर दोड़के हैं इस शहर को बिदान के लागो अर्च जर खांदान के लागो इस वागो ए ए pagar पãyँकर बाब्ट ए, ए एक ए ए एं़ कर दो, ए में, ए, ए 20 को एमसे ए, ए कि ए ऐाल एंगार, आपको बाल एंगार, आपको अपको बाल, आपको बाल, आपको लाहा है। मेड़ दोर्फ चड़े हैं झाल। क्या उस लंगने राम लाल की इतनी हिम्मत के उस तो लोबो का हुकमाने से इंकाल कर दिया उच्पहो जो आद्मी लोबो को सीधी उंगली से ही निताने नहीं देता आए लोबो उस की उंगली निकाल देता है प्रांसेस, मुझे किसी भी कीमत पर जगह चाहिए ताइगी निकालकर या उंगली निकालकर यस बस एक रुप्या चार आना, ये लो बारा आना हमने तुम्हें कबर भी जाए थी, कि ये स्टॉल हमें चाहिए अपना स्टॉल हटाओ, जगह हमें दे दो मैं अपनी रोजी की जगह बेच कर तुम्हें यहां जुएगा डब लाने के लिए दो अगर बेचोगे नहीं तो हम चीन लेंगे अरे ऐसे कैसे चीन लोग है भाई अरे देखो भाई, ये तो तुम लोग जबरदस्ती कर रहे हो जबरदस्ती करना तो हम अरे बोलो बेच्टी यहां नहीं, नहीं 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 तोर दालो सब किष अरे चुलो दो शही जबरदस्ती को चीन लोग देखो नहीं जबरदस्ती का बगवाद के लिए बेरे पापा को चोड़ तो पाँ नमस्ते मालिक कहा है वो वो लोग अंदर उस बाबा बाबा तुम गबराऊ मत बाबा तुम गबराऊ मत बाबा तुमे कुछ नी होगा बाबा बाबा तुमे कुछ नी होगा डॉक्टर अभी आते होंगे मालिक इस बेचारे के एक टांग पहले से ही नहीं थी दूसरी इन जालिमों ने तोड डाली यह जुल्म कब तक होता रहे था मालिक तुमे कुछ नी होगा बाबा माई कॉट नर्स इनको जल्दी ऑपरेशन थेटर लेके जाओ इनकी टांग काट में पड़ेगा जी नहीं मिरे बाबा की टांग मत काटी डॉक्टर साब पेटे हम मजबूर हैं इनकी टांग नहीं काटी गई तो जहर सारे शरीव में ठेल जाएगा इनकी डॉक्टर साब जी रामलाल की टांग नहीं काटी जाएगी नहीं उसकी जिस्म में जहर पहलेगा फारद डॉक्टर गुप्ता को बुलाया जाएगी डॉक्टर गुप्ता वो तो यहां के दीन है वो यहां कैसे आ सकते उनसे कहिए राजेश्वत बुलाया है करीम मलिक कौन थे भलो लोगों की आदमी थे इस पर दस्तागत करदो यह क्या है लोबो यह राजेश्वर की अदालत और पानून का इनसाफ नामा है तुमने बेचारे रामलाल को अब बाहज बना दिया उसकी दुकान तोड़ दी उसे बेरोजगार कर दिया हम तुम्हें जिंदगी से तो नहीं लेकिन इस होटल से निजात दिलाते हैं क्या मेस्टर लोगो आज से यह होटल रामलाल का है मगर मैं सुना है सीधी उंगली से घी नहीं निकलता तो तुम लोगों की उंगली तोड़ देते हो और हम लोगों के हाथ तोर देते हैं तस्तखत कर दो तालिया थंदा बहुत मुनाफिका है राजेश्वर का लाखों का माल हाथ लगेगा माल कहां उतरेगा यह राजेश्वर का एक आदमी जानता है कहां है वो तालिया यह राजेश्वर का आदमी जानता है तुम गाड़ी में बैठो मैं जरा बिजनिस की बात करके आता हूँ जराजेश्वर के रियासत का एक वफदार कुत्ता बताओ राजेश्वर के जाहास का माल कहां होताने वाला है मुझे मुझे नहीं मालूम शेर के पिंजरे में घुस कर कुत्ते को जूट नहीं बोलना चाहिए बताओ कहदियान नहीं मालूम अगर मालूम होता तो भी अपने मालिक से बेमानी कभी नहीं करता चला एंथनी जल्दी यहां माल रख ओ शंकर के बच्चे जल्दी लाओ उपर माल चला एंथनी बाहर जा तू एंप डिटो हो जया आख करतीए है डिन्वाल की दुकान खुलवादी मलिक आरा मलाल की दुकान तो खुल गई है क्रीय oike सीट इस दुनिया मिरामलाल जैसे कितने अपाध्रश और लोग है जिन पर कहीं कोई न कोई शुल्म हो रहा होगा हम कब तक अकेले शुल्म के खिलाफ लड़ते रहेंगे किसको उसका हक दिलाते रहेंगे मालिक ये सुभे शाम गरीबों की दुआएं ही तो हैं जो आपको हर मुसीबत से बचाय रखती हैं गरीबों की दौाओं से तो आज तक हम जिन्दा ह वरना ये सहर हम इतनों पी चुके हैं अगर दवाओं के भरों से रहते तो हम कब कर इस दुनिया से जा चुके होते हैं अल्ला ना करें ऐसा न कहिए मालिक एक बात कौँ को करीम मिया वो कालिया कुछ हस्से बढ़ता जा रहा है इस बार उसने हमारे पांच ट्रक माल समेथ गायब कर दिये हाँ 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 तुम क्यों खबरा रहे हो तांत का डॉक्टर अगर दांत लगाना जानता है तो वो दांत निकालना भी जानता है तुम जाओ मेरे कपड़े तेयार करो जी आप कहीं बाहर जा रहे हैं हाँ बाहर जा रहा हूं मुन्नी बाय के कोठे पर जानते हो तो पूछने के क्या जरूरत है मालिक आप कब तक ये किराय के बाजारी फूल सुंगते रहेंगे क्यों नहीं किसी शरीफ खांदान की करो ना घर बार की ना किसी शरीफ खांदाने की और नाहीं शादी की तुम अच्छे तरह जानते हो अपनी हसरतों से हम लड़ नहीं सकते हैं दुनियावालों से हम लड़कर जिंद की गुजार रहे हैं शाह में शराब की बोतल में घॉरक हो जाती हैं ताथ होती ही किसी जिन्दगी की जाकर से लड़क खड़ा कर मौत की आगोश में चले जाएंगे यह सा बाते मत करो आप यह पुरानी यादें दिल के बारूद में चिंगारी कि तरह लगती हैं जाओ बुरी मियाग जाओ जी बालिक तबर है कि पांच सारवाज श्री एसिम दयाल भारत लोटे हैं देश की बड़ती बेकारी सुल्जाने और देश की उन्नत के लिए श्री दयाल कई नई योजनाय साथ लाएं हवाई अड़े पर समबादाताओं से बातचीत के दोरान श्री दयाल ने अपनी योजनाओं की एक हलकी रूप रेखा बताई ऐसा अनुमान किया जाता है कि वे बहुत जल अपनी योजनाओं को पूरा करने में चुट जाएंगे उनसे देश को और समाज को बड़ी आशाएं हैं खासकर ऐसे मौके पर जबकि देश में ऐसे चंद सेवकों की बड़ी आवश्यक्ता है ये क्या बतलिवी है उन्ची सोसाइटी में खुबसरों लड़की का हाथ पकड़ना तमीज समझा जाता है सीथी तरह मेरा हाथ छोड़ दो छोड़ दूंगा बस तुम शाम से मिलना बंद कर दो हमारे पीछ में आने वाले तुम कौन होते हों मैं तुम्हारी आने वाले जिन्दगी का सब कुछ हूं और शाम मेरी जिन्दगी का वो कांटा है जिसकी जहरीली नोग मेरे प्यार को जखमी कर देना चाहती है तुम्हारी इतनी है मोदा आएंदा कभी तुम्हारा हाथ कीता की तरह पढ़ा तो यह हाथ काटके रख दोगा चलेगा यहां से मैं जा रहा हूँ लेकिन मुझ पर हाथ उड़ा कर तुमने अच्छा नहीं किया और तुम भी सुन्लो कीता दयाल ने जिसे एक बार चाहा है उसे हासिल किया है अगर तुम मेरी नहों सकी तो मा कसम और किसी की नहों सकोगी हराम जादे है हच्छा कीता है और चाहुता मुझे जला जा नहीं तो तेरा खोन पीजाओंगा जा जला जा खोन कौन किसका पीता है यह तुम्हें वक्त बताएगा पास्त शाम साहब शाम साहब इसके मूँ मत लगिए या आदमें बहुत खतरनाक है ऐसे बहुत से आदमी देखे मेरें कौन था यह तुम जानती हो इसे तैयाज एक सहली की पार्टी में मिल गया था उसके बाद घर में आने चाने लगा तुम पता नहीं क्या समझ बैठा था उसके हिंमत कैसे हुए मझे चूने की देखो आज के बाद तुम्हें चूना तो एक तरफ कोई तुम्हारी तरफ कल हम शादी कर रहे हैं सच क्प़िए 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 करें जी मालेक, तोरण अपने आद्मियों को तलफ किया जाए, हमारी सिंद्गी का वो एहम दिन, जिसका हमें मुद्द से इंसाथ हा गया है, हम इसे नहीं छोड़ेंगे, हम इसे नहीं छोड़ेंगे, पर लrid Issued, जाए, जाए, बब Tucson, झाल जिसका है जाए, हमारी साथ हैया है, हम इसे जाए, जाए and याए जाी, तोरण जाए जाए, हमेंगे, हम इसे जाए दोड़ेंगे, जाए पुके इसे शोड़ेंगे, हमताशिया खिए फिसे ए्झाए है, हमारी इसे ऊधरेंगे, हमारी से लुजर जड़ता है उरा है अजज जढ़ने पुर दिंगा है शाम गंदी सूरत और नीच सीरत होने के बावजूत तुमारी याद दास्थ अच्छे है तुम्हें हमारा नाम तक याद है फिर तुम्हें ये भी याद होगा कि हमें तुमसे पुराने हिसाब चुगाने है वो गहरे सख्म जो तुने दिये हैं ऩे उम भरतो नहीं सकते हैं लेकिन तुम्हारे खून से धोएंगे ज़रूर नहीं शाम नहीं मुझे मत मारो प्लीज मत मारो मेरी बीवी है मेरे बच्चे है यहां कि जनता इस देश को मेरी जरूरत है शाम मुझे मत मारो हमें भी किसी की जुरूरत थी हम भी अपना घर बसाना चाहते थे लेकिन तुमने वो घर बसने से पहले ही बरबाद कर दिया तायाल तक्दीर एक तराजू है जिसका पलड़ा कभी इस तरफ जुकता है तो कभी दूसरी तरफ कल तुम्हारा पलड़ा भारी था आज हमारा पलड़ा भारी है तुमने तो हमें मौका भी नहीं दिया लेकिन हम तुम्हें मौका ज़रूर देंगे तुम्हें हासिल करने की खुशी में हमने एक जश्यन का इन्साम किया है और उस जश्यन में तुम्हारी जिद्गी और मोत का फैसला होगा इनमें दौर रिवॉलवर हैं हर रिवॉल्वर के साथ एक गोली है और ये गोली जिन्दगी की ठाल भी बन सकती है और तलवार भी एक हमारे लिए और एक जशन के खत्म होते ही जो पहला वार करेगा वोही जियेगा अजय कोई पर दो घड़क में बन सकती है अजय कोई बन सकती है अजय कोई बन सकती है इस खेल में कितने मज भिड़े बिन किसी के मारे हाई हाई ये बेचारे हाई आए बेचारे हाई आए बेचारे हाई इक आप मारे जंग दूर जी जहर उसारे इस तेल में कितने मज भिड़े बिन किसी के मारे हाई हाई ये बेचारे हाई आए ये बेचारे लोगा आए इस खेल जिए आए आए इस भाई जो भी आए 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 इस दीए ये बेचारे हाई बेचारे हाई आए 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 ये लोगा Y now the Vee ला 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 हाई हाई रे बेचारे हाई हाई रे बेचारे अमादी भी है ला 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 कि मुश्किल तुहारी आकल हो जो जल्दी करो अभी बत ले तुशी से बता दो मजने से पहले आखरी खायश बता दो प्यारे हाई हाई रे बेचारे हाई हाई रे बेचारे इक आप तुमारे जंग तुझी सहर उतारे इस खेल में कितने मज फिटे फिन किसी के मादे हाई हाई रे बेचारे हाई रे बेचारे हाई राप तुमारे देंग तुमारे जिए ने आई ने शाम ने मुझे मत मरव शाम मुझे पर रहे हम को शाम ने शाम मत मरव मुझे शाम मत मरव अच्हाः, अच्हाः, अच्हाः जो। अच्हाः, внख्भा जो। थाप नौगैं कि राज एच्छवर, राज एच्छवर, राज एच्छवर अजएंगा हम्हारतो है इसके जूज़ी में आता है फ्रग करता है इसए गूरोकने माला ही नहीं कहीं प्लाच पाई जाती हैं, कहीं अमीरों के लड़कों के हाथ पाउं तोड़ जाते हैं, रात ओरा थोड़ लिगे मल्केद बरी जाती हैं, आखिर ये सब हो गया रहा है। सर वो इतना चालाक आदमी है कि आज तक उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला। हमारे बिशायवे हर जाल को बड़ी आसाईंते तोड़के निकल जाता है और पीशे अपने कदमों के निशान मिताता जाता है। तो कुछ दिनों के दिन उन कदमों को ठील में बलता है। निशान खुद बखुद मिल जाता है। मालिक, पुलिस कमिशनर सहब ने आपको बुलवाया है। मेरे सवालों का क्या जवाब है तुमारे पास। एक्सक्यूज में सर। मिस्टर गॉयल सर यह हमारे वकीद है। आपको सवालों का जवाब यह लोग दे सकते हैं। क्योंकि कानून के बारे में यह आप जानते हैं, यह यह जानते हैं। हम तो इस पाहे में बिलकुछ सीधे सादे हैं। कुछ नहीं जाने हैं। तो हम जा सकते हो। थैंक यू सर। जानते हैं। मेरी समझे में राजिश्वर के इस केस को हैनिट करने के लिए एक ही कावे लग सर है। वो कॉम सर। त्रिल्ली पिलीस का एसपी कमल। वाट। सर। अभी-अभी कुछ लोग जोहरे धर्वनास के दुकान से दस लाग के जिवा लूट कर ले गये हैं। तो मेरा इंतजार करा। संधार करने सर्फ सरी oraz कलाई रहां सरे का इंतड़ कenne संधार के बाट। संधार कर दो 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 सबस्टेंट सबस्टेंट अपका हुआ सबस्टेंट KESH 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 क्रिछ वाल हमार दसा हत उख कि फिस को हुंग जख ची कंवा Hmm जख reduce हमारद से बिए हमार का सा हमोॉ हमार ब हमारद हमार का ब्हु cinnamon कमिल सर आपने मुछी बिला है आओ कमिल शाबबाश कमिल तुम वाकिए दात के कादिल इतनी कम उमर में ये मेडल हसिल करके तुमने हमारे देपार्टमेंट का नाम बहुत वाशी दिए सर ये सब आपकी दुआ और मेहनत का फ़ल है लेकिन कमिल ये हमारी बदकिस्मिती है कि अब हम तुम्हारे कारणा में सिर्फ सुना करें देखने का शायद कभी मौका नहीं मिलेगा ऐसा क्यों कहना है सर इसलिए कि अब तुमारा तबादला बंबे हो रहा है अब बंबाई सर वहां के देबार्टमन से खास रिक्वेस्ट आई कि एकेस को सुझाने के लिए एसपी कमल को बंब में ट्रांस्फर करते हैं लेकिन मुझे अमीद है कि तुम जहां भी जाओगे इंशाहिल्ला काम्याभी तुमारे कदम जूमें क्या बात है आज आरती के उतर जा रही है मेरे सुहाग के सलामती के लिए मेरे पती ने सारे देश में नाम कमाया है बहादुरी का मेडल बाया है धरती हूँ कहीं किसी की नजर ना लग जाए नजर अरे हाँ एक बहुत ही पहुचेवे फकीर में मुझे बताया था कि नजर उतरने का एक बहुत ही आसान तरीका है सुबह शाम उठते बैठते चलते फिरते वही क्या करो नजर कभी नहीं लगे क्या आंके बंग रो क्यों उस फकीर ले कहा था कि नजर हमेशा आँख बंग कर इंधे चली आपे बन करेंद आइऑ कि आप अख नजर रहा हो नजरी अथा रहा हूं रूद function कोई देख लेता कर्मा defense कर मघley गृ बिल्कुन नहीं एम अएसे ही तिक है एकर कमा यह यह वह इंधे बृदकर पुलिस के नौकरी भी कोई नौकरी है, बाहर जाओ, तो लोग डर के दूर भागते हैं, घर आओ, तो पी भी दूर भागते हैं, करू तो क्या करूँ? खेर, यहाओ, तुम्हारे लिए एक जबरदस खुशकपरी लाया है, क्या? तो में यहाओ, यहाओ, वादा करते हैं, इस बार हम नजर नही ँतारे आओ बैठो, आओना six that's good hmm hmm deez,..? सब्जवथा तुम मुझे कुछ बताने वाले थे तुम मुझे कुछ बताने वाले थे नहीं तो मैं के बताने वाला था अरे अभी अभी तो तुमने कहा हा अरे हां मैंने कहा मैंने क्या कहा मैंने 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 तुम मारो के तुन नहीं कुछ गड़ जरूर है नहीं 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 बात दर असल यह कि आप कमाल तुम्हारी बदली हो गए अरे वाह कैसे समझ गई तुम्हाल है अरे अब तो पांच साल हुआ दिल्ली आके अब यह तो मुश्कील से कुछ जाल पहचान हुए इसकुछ अपर नहीं जगे है अरे हम तो पुराने हैं न अरे तुम्हारा मैं क्या करूँ आचार बनाओं नहीं लॉली पॉप कमल तुम जानते हो पिछले डाइम बदली में इतना सारा हर निचर इतनी सारी क्रोकरी कमल कमल तुम ओ नू अरे बैया बन क्यों कर दिया जूबह शाम म्यूजिक निद्शूद कर तुम ठकते नहीं music कॉन से music आप समझते हैं मैं इसे music समझ के बजाती हूं पैने जी फिर क्या समझ का बजाती हैं exercise कस्रत fantastic हम खुष हुए एक काम कीज़ आप एकसरसाइज बंद किजिए और फॉरण packing करना शुरू कर दीजिए packing जिया क्यों हमारा तामादला हो गया कहां सुनोगी तो खोशी से नहां चुटोगी बताव ना भाईया Bambay Oh what fun भाया I'm so excited am look up जा रहे you are so great भाया बहुत जल्दी जा रहे है मगर तुम्हारी भावी जो है न हो congratulations भाईया Thank you मैं तु भूली गय थी भगवान करे मेरे भाईया को इतने medal मिले कि वर्थी पर मेडल लगाने की जगे न बचे पाकी के मेडल में लगा लोगी एक बात बता हो गई है क्या ये मेडल आपको सचमुछ बहादरी के लिए मिला है किसी को बोलना मत नहीं अबजार से खरीदा है सच और नहीं तो क्या हाहा ये लो कमल इस फाइल में तुम्हे राजेशोर के खिलाफ लगाएवे तमाम इल्जामात डिटेज में मिल जाएंगे और मुझे उम्मीद है कि तुम लाजेशोर को सबूत के साथ गरता करके अपने वर्दी अपना फर्स और अपने कानून की इज़त को बर्करार रखोगे मैं वादा करता हूं सर बेस्ट आफ लग थैंकियो सर बेस्ट आफ लाएवे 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 कमल यह ले फीस के पैसे और स्कूल जा अब मास्टर नहीं तुम्हें इंत्याम देने से नहीं लोगती लेकन तेरी फीस तुम्हेरी फिकर मत कर यह ले जा जा ना शाम क्या इस बार फिर तू मेरे लिए एक्जाम नहीं देगा देख यार तू पढ़ लेके बहुत बड़ा अफिसर बन जा है मेरे लिए यहीं सबसे बड़ा एक्जाम है पाड़ल यह सर राजेश्वर इस वक्त का होगा अब्राय होटल में होगा सर तुम्हें करते वालों सर हमारे आदमी 24 घंटे इस पर नदर रखते हैं और इंफर्मेशन के मताबक आज शाम इसके किसी आदमी की शादी अब्राय होटल में है और राजेश्वर अक्सर ऐसे आदमी के मदद किया करता है करता है को कमल तो बओम्भे की पुलिसवालों ने मुझे पक cautious क цен डिली से आं बुलवा ही लिया तो मैं कैसे मालू अरे ये खेल तो चलता रहा आ पुलिसवाले हम पे नजर रख एथे हम पुलिस पे नजर रख ये तुम कैसा दिल लए हे कुझी में आęt कमल ने अपनी जिन्दगी में सिर्फ चंद चीजों से दोस्ती की है अपने खरीबी से पढ़ाई से अपने फर्स से और शाम से और इन मेंसे किसी ने भी कबल का इतना सख्क इंतहान नहीं लिया जितना के शाम ले रहा है तो उससे बिश्र बरस हो गये और आज जिब मिलने का मौका है मिला तो पोलीस और मुजरीम के हैसियत वह से कभी इंसान से खलत काइट पॉचा देता है कितने दूर पहुचा देता है पिस सारी दुनिया से समाज से अपनों से अपने दोस्तों से सबसे सम्द कुछ चाते हैं। इसका अंजाम को भी सोचा है तुमने जिस दिन ये कदम उठाया था कमल उसी दिन अंजाम भी सुच लिया था और वो अंजाम मेरे ही हाथों पूरा करना था इससे बढ़कर मेरे लिए खुशी की बात और क्या हो गई तो मेरे हाथों में हदकड़ी पहना होगे और कानून तुम्हारे सीने पर मैडल लगाएगा लेकिन इस काविल तुम ही ने तुम मुझे बनाया है दोस्त उस रोज अगर तुमने मेरी फीस ना दी होती तो मैं अग्जाम में ना बैठता और नहीं मैं पास होता और नहीं मैं कानून की वर्दी पहने काभी बन बाता यह सब तुम्हारी तो देन है तो वचंदो दोस्त कि अपने इस दोस्त की देन का मान रखोगे कभी अपनी वर्दी पर अपने फर्ज पर बदनामी का दाख नहीं लगने दोगे मैं वचंदता हूं करीम जी आज बरसों बाद पुरानी यादों को ताजा करने का मौखा है कैसा मौखा मालिक कमल और हम अपने जनम दिन की दो पार्टिया मनाते हैं कमल का जनम दिन एक दिन पहले आता है और हमारा एक दिन बाद आज बरसों बाद हमारा यार हमारा जीवी दोस्त लॉट आया है और परसों उसका जनम दिन है उसके जनम दिन पर हम उसे खास तौफ़ा देंगे खास तौफ़ा हाँ वो का कालिया हम कालिया उसे तौफ़े की तार पर पेश करेंगे वाईश कि कर दो चिंदा है कि अप學ा है कि व कि कि अपर आप तेरे रिवॉल्वर की छे की छे गोलिया खत्म हो चुकी है और तुझ जैसे नन्नी से जान के लिए मेरी इस रिवॉल्वर के सिफ एक गोली काफ ने है जरा भी चलाकी करने के कोशिश मत करना वरना ये तेरे जिन्दगी की आखरे चलाकी होगी और वो भी नाकामयाब यू आर अंडर रेस्ट शबाश कमल तुमने आते अपनी रवायत को बरकरा रखा मुझे खुशी है इस कमबक्त कालिया ने पॉलिस को बहुत दिनों से परिशान कर रखा था और मुझे यकीन है कि तुमने जिस तरह कालिया को गिरिफतार किया है उसी तरह एक दिन राजेशुर को गिरिफतार करके खानून के हवाले कर दोगे कि तुम सच कह रे लोबो आकालिया राजेशार और कमल दुनों दोस्त है और राजेशार ने तौफिय की तोर पर तुम्हें कमल को दिया है कि मैं उन दोनों को जिंदा नहीं छोड़ूगा मैं उनने जिंदा नहीं छोड़ूगा सब्सक्राइब तोफा है मिलिये इसे बेजा देखे और ले ये रहे जनम दिन मुबारक हो एक दोस्ट एक अजवान फुविस वाले का दोस्ट भाई कुछ गर्बड़ है मेरा मतलब है पैदा हो गई मगर एक बात से दूसरी बात निकालना इससे रेटार नहीं हुए रेटार हो जाओं बिलकुल हो जाओं हाँ हो जाईए इधर आओ एक शूज़ ओ या गोएड वही पुरा नियादत शेशी को कोई फिल्मी गाना गाने के लिए जिद कर रहे होंगा आपका फूल जी साब थोड़ा जादा हो गया एक्स्पिल्मी हलो कमल कौशाम सालगीरा मुबारख हो सांक यू वरी मच्च कहो यार के तोफे पसंदा है हां बहुत पसंदा है दोनों पसंदा है क्या क्या हो रहा है कुछ नहीं या एक छोटी-बूटी पाठी चल रही है अरे बड़ी गहमा गहमी है लगता है और यार दोस आए हुए हैं नहीं यार वो बस यह शशी को यह लोग गाने के लिए जिद कर रहे हैं कितना खुशकिसमत है मेरा यार क्या खुबसूरत महाल हो गया इस वक्तर का बीबी बेहन यार दोस्त कमल मैं दिल से दुआ करता हुए यार कि तेरा घर हमेशा खुश्य से बना रहे है कमल क्या मैं भावी का गाना सुन सकता हूँ अरे घबराव मत यार मैं वहां नहीं आ रहा हूँ तो एक काम कर तेलीफोन का रेसीवर किसी ऐसी जगह भी रखते है जहांसे मैं भावी की आवाज आसानी से सुन से कूँ हाँ क्यू नहीं हाँ कातों से कीज़ के ये आचल तोड़के बंदन बांधी पाया हाँ कोई ना रहा दिल के उड़ां को दिल वो चला हाँ आज पिर गीने की तमन्ना है आज फिर मरने का इरादा है आज फिर जीने ही तमन्ना है आज फिर मरने का इरादा है अपने ही बस में नहीं मैं दिल है कहीं तो हूँ कहीं मैं आपने ही बस में नहीं मैं दिल है कहीं तो हूँ कहीं मैं जाने क्या पाके मेरे जिन्दरी हसकर पहाँ आज फिर जीने की तमन्ना है आज फिर मरने का इरादा है आज फिर जीने की तमन्ना है आज फिर मरने का इरादा है मैं हो हुआर या दू पा हूँ अज फिर मरने का इरा आज摑ष्म से पहले फोना जाओं पें आज फिर जीनी की तमन्ना है आज फिर मरने का इरादा है देखा है आखे मलके मलके करके आंधे रोके निकलके देखा है आखे मलके मलके पूल ही फूल जिंदरी आज फिर जी में की तमन्ना है आज फिर मरने का इरादा है आज फिर जी में की तमन्ना है आज फिर मरने का इरादा है शाम ए शाम हां, हां, कमल सो गया क्या? नहीं, खो गया था जिंदगी की किताब की पुराने पंदे खो गया थी उन्हीं पंदों की उन्हीं यादों में खो गया था कमल, आज आज मुद्वत के बाएद शाम बहाद खुबसर रगज़ी यह लभी शुक्री है, कमल बहुत बहुत शुक्री है साल गिरा मुबारको मालिक अल्ला ताला आपको हजार साल की उमराता करे बद्वा दे रहे हो, करीमी जिंदगी के यही दिन गुजारने मुश्किल है हजार साल कौन कम बख्ची है मालिक हर साल आपकी साल गिरा पर जो यतीमों और गरीमों को खराद बांटी जाती है वो भिजवादों पॉरन भिजवादों वही तो हमारे रिष्टेदार है उनका भी कोई नहीं हमारा है कोई नहीं फर्प सिर्फ इतना है कि वो बिचारे रोठी के लिए भूके हैं और हम प्यार के लिए करीमी और वो महानों के लिए सब इंसाम हो गया ना जी मालिक, आपका फोन हुआ अप Tort हुआ वह हुआ नहीं की या अनवे हापी बर्थ डेर वंस मालिक, मुन्नी भाई की शमाज नहीं आएगी क्यों? मक्षन सेड़ जादा माल देकर उसे अपने हाले गया है मक्षन यह रही शमाज आप लोग इसके नाच और गाने से दिल बहलाओ पाद में हम इसके हसन से अपना दिल बहलाएंगे मानगे मक्षन से उस साने कोच्छा सबक्रादा तुम अदर कैसे आया यह मुन्नी बाय का कोठा नहीं है, यह मेरा घर है, निकल जाओ यहां ते मुन्नी बाय का कोठा इस घर से ज्यादा हुझा है शमा एक ही महफिल की जिनत बन सकती है और वो महफिल है राजेश्वर की शमा, हमारे साथ आओ, शमा नहीं जाएगी चुम पुलीस को फॉन क्यों नहीं करते तौलत आजाने से आप तुल नहीं आजाती पुलीस को भुला कर अपनी इजद का जनाजा निकाला चाहते हो हम तो बदनामे जमाना है हमारी बदनामी की समंदर में एक गिलास पानी और खुल जाए तो हमें फर्क नहीं पड़ेगा लेकिन तुम इजद्दार लोगों की इन काली करतूतों का जब तुम्हारी इजद्दार सुसैटी को पता चलेगा तो तुम सब का क्या होगा तुम अच्छी तरह जानते हो तुम्हारे बाप ने तुम्हारा नाम ठीक ही रखा है मक्रन ठंदे लोगों में रहा करो, तब ये ठीक रहेगी, आग से खेलोगे, बिखल जाओगे शमा ये तो हमारी बेज़नती है, तुम्हारे मुँबे तमाचा है माखन, चलो चलो तुम्हारे माखन, शमा काम है महफिल में चलना, हमारी महफिल में शमा खुद जलती है, जलाई नहीं जाती, मैं राजेश्वर को नहीं छोड़ूगा, उसे जिन्दा नहीं छोड़ूगा, सेट, राजेश्वर इतना खतरनाक आद्मी है, के मौत भी उसे घबराती है, हम उसक अपनी राख, अपनी चिकनाहट से तनी चिक नहीं करतेंगे, कि वो हर कदम पे पेसलता ही रहेगा सर्कार, मैं लुटकाई, मेरे बेटी परवाथ हो गई, सर्कार, मालिक, मेरे बेटी को छोड़ देजे, सर्कार भबराव नहीं मुन्नी भाई, भबराव नहीं आज मेरा सबना पूरा हो गया, आज से कोठा बन, इसके दर्वाजे नाज गाने के लिए बन अब ना तुम तवाइफ हो, और ना मैं मुन्नी भाई, अपना हिस्सा लो, और दूर कहीं शहर में जाकर अपना घर बताओ और मैं, मैं भी अपनी बेटी को शहर में बुलाकर अपने पास रखूँगी और किसी अच्छे खराने में उसकी शादी करूँगी चाची, यह सब कितना पैसा होगा, कम से कम चार लाक रुपे होगा मैं तुम्हें पांच लाक दूँगा सेच जी हाँ, पांच लाक लेकिन सेच जी, राजेश्वर शमा की कीमत दे चुका है मैं शमा की कीमत देने नहीं आया तो फेर तुहारी जुबान की कीमत देने आया हूँ मेरी जुबान? हाँ, तुम पलीस के सामने बयान दोगी के राजेश्वर जबरतस्ती शमा को उठा कर ले गया नहीं और उसकी इस्जत लूट ली नहीं नहीं सेच जी मैं यह जुट नहीं बोल सकती यह जूट तो तुम्हें बोलना ही होगा मुन्नी भाई उसने मेरे घर में खुसके मेरे दोस्तों के पीच मेरे मूँ पे चाटा मारा है मुझे बे इज़त किया है तब जब तक मैं उससे बतला नहीं लेता मैं चैंसे नहीं रह सकता मैं तुम्हें मूँ मागी की मत दूगा शे लाक साथ लाक साथ लाक मुन्नी बाई, साथ लाग, बहुत बड़ी रकम होती है, सोचो मत, कर लो ये सौधा मुझे मन्जूर है तेट जी, साथ लाग के लिए मुन्नी बाई साथ बार अपना इमान पेशने के लिए सैयार है जुबान क्या चील है, माला और खरीदला जुबान अलो, कमाल स्पीकिन, वाट, राजिश्वर और रेट, ओ नो, ठीक हम अभी आया आई, आपको तो देख लिए, उस जानवर ने मेरी पंच्छी को कैसे वहशी सारिंते की तरह नोच जाला मार मार कर दिया है कमल सहाब, इस रिकोर्ड से साफ जाहिर होता है कि शमा की जल्दूची गई है उसके साथ बलादकार किया गया है यह रही आपकी फीद, छूट बोलने की कौन? कमल? क्रारा अंदर आप क्या बात है? क्या हुआ है? आज तेरे चिरे का अंदास कुछ बदला हुआ है खेरियत तो है यह रही बात नहीं है अश्युआ है रही बात नहीं करते है यह रहा ब्रादक हाँ अलटक मजाटने करनाओ अरे भई ये मज़ाग खुशी को तलाग दिये हुए तो बर्स हो गया है राजेश तुम्हे मेरे साथ चलना होगा कहाँ पुलिस स्टेशन क्यो भई तुम्हारी ग्रिफ्तारी का वारंट अपने साथ लाया कमल तुम पहले पुलिस आफिसर हो जिसने राजेश वर की चौकर पर खड़े होकर वारंट की धंकी दे कर उसे ग्रिफ्तार करने की बात की है मैं धंकी नहीं दे रहा हूँ वाकई ही तुम्हें ग्रिफ्तार करने रहा हूँ अच्छा लेकिन किस चुर्म है भी एक लड़की की इजसदलूपने के चुरूइत लड़की की इजसदलूपने के sub Crazy टूम श्मा कि एक लड़की को उसकी मर्जी के खिलाफ उठाकर यहा ला और उसके साथ तुमने जब्रदे की रहें रहें और ता कौन कहता है लोग कहते है लोग घूट तो मैं इसी वक्षा मासे मिलना जाओंगा बहुत देर होगे राजीश तुम्हारा और शमा का सामना होगा तो सिर्फ अदालत में वकीलों के सामने जज की मौजूद्गी में तुम जो यहां से चले जो तुम नहीं जानते तुम्हारा और मेरा रिष्टा क्या है रिष्टे की परवा करके कमल आज यहां से चला गया तो दुनिया में दोस्ती का रिष्टा हमेशा हमेशा करें बद्नाम हो जाएगा मेरे पास इस वक्त सिर्फ दो ही रास्ते हैं या तुम्हें अपनी वर्दी उतार कर इस इस ओदेश इस तफ़ादे दो या फिर तुम्हें ग्रफ्ता के लिए मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तयार हूं लेकिन एक बात कर ख्याल रखना अगर कानून मेरे साथ ना इनसाफी की उसके जिम्मेदार तुम होगे अगर तुम बेगुना हो तो कानून तुम्हारे साथ जरूर इनसाफ करेगा यह मेरा बात है ठीक है मैं अपने मैं आपको कानून के नहीं बलकि तुम्हारे वादे के हावाले करता हूँ इस यकीन के साथ कि तुम अपने वादे का पास अख़ू है दुश्मनों के चेहरों पर रौनक आगई है मालिक आपकी किरफ्तारी की खुशी में शराब पानी की तरह बहाई जा रहे हैं अगर आपका हुक्म हो तो शराब की जगए उनके यहां खून की नदियां बहाग है नहीं करीम मिया अभी इसके लिए वक्त है वक्त के इंतिदार मत कीजे मालिक अगर आप कहें तो यह कि कमल को भी राज से पिल करीम मिया आएंदा ये लफज अपनी जबान पर कभी नहीं लाना कमल को सिवा हमारा इस तुनिय में कोई नहीं है और अगर कभी कमल पर गोली चली भी वहां उसे अपने सीने पर ले लेंगे कमल को खराश तक नहीं आनेगे मैं जानती हूँ इनकी परेशानी क्या है यह कही तिन से सोई नहीं है सिर्फ सोच में दूबे रहते हैं इनको ने खाने का होशे ने खुद का और इन सब परेशानी का जिम्वेदार है वो राजश्वर अपान करे वो राजश्वर क्यों ने उसे बतवादू लूँ उसने मेरे घर का सुकून चैन लूग लूगिया है मेरे पती की खुशियां झीली है और ये में नहीं मरता कमल तुम उसे भूल क्यों नहीं चाते उसका ख्याल अपने दिल से निकाल क्यों नहीं देते वो यह अधरनाग आदमी है मुझ्रिम है कानूल का दुश्मन है वो तुम्हारा दोस्त नहीं हो सकता मुझ्रिम मा के पेट से पैदा नहीं होता लोग बना रहते हैं उसे वक्त का तुफान इंसान को जुर्म की दलदल में भशा देता है वही राजेश्वर के साथ हुआ है राजेश्वर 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 मैं उस आदमी को पुलाने की कोशिश कर रही हूं और तुम उसी राजेश्वर को बीच में लाते हूं हां मैं राजेश्वर को बीच में लाता हूं और हमेशा लाता रहूंगा मैं जिंदगी भर राजेश्व नहीं बूल सकता हूं शेशी मेरा रोम रोम राजेश्वर के आहसाना वह कर्दार है आज कमल कि ससाइटी समाज में जो हिज़त है उस हिज़त की पेड को राजेश्वर ने सीचाए मेरे कॉलेज के दिनों में उसने अपनी मेहनत से कमाए हुए पैसों से मेरी फीस भीड़ी खुद भूखा रहता लेकिन मेरे लिए किताब है खरीद कर लाता मैंने इमतहान दे दिया और बात में लोगों ने मुझे बताया कि फीस भरने के लिए उसने क्या कुछ नहीं किया क्या कर तकलीफ नहीं हुड़ाई उसने मुझे तरक्की के मैदान में आगे बढ़ा दी और खुद पीछे रह गया कमले पुलीस अफसे बंद गया उसने मुझे वर्दी तो पहना दी मगर वक्त ने उसे मुझेरिम का लिबास बेहना दिया अगर उस दिन राजेश्वर ने मेरे लिए पुर्बाई ना की होती तो हो सब्सक्राशी आज राजेश्वर कमल की जगह होता है और कमल मुझेरिम बंकर जेल की सलाखों के पीछे सर रहा होता हूँ इसलिए मैं तुमसे रेक्विस्ट करता हूँ हाथ जोड़ कर बात ना करता हूँ कि कभी भूल कर भी राजेश के खिलाफ एक लफ भी मत कहना अधेरे में से अकेले बत खड़े रहना प्लीज कमल मैं तुम्हारी परत्नी हूँ सिंदके के हर कदम पर तुम्हें सुखी देखना चाहती हूँ अगर दुख का मौका आए भी तुम्हे तुम्हें तुम्हें दूख का हैसास नहोने दूँ लेकिन अजकर तुम खोए-खोए से रहते हो मैं तुम्हें जितना खरीब लाना चाहते हूँ उतने ही तुम दूर चले जा रहे हो कमल, मुझे डर लग रहा है कहीं मैं और सुदर अकेले तु नहीं रह जाएंगे तुम्हारी कसम शेशी सारी उल्चने बसर इस केज तक ही है एक बार एक केज खतम, सारी उल्चने खतम पुरी बात बताते हुए मुझे शर्म भी आती है और याद करके मेरा दिल भी खबराता है मगर मैं खामुश रहूँगी तो मेरी बेटी के साथ इंसाफ कैसे होगा आधी राज कुजर चुकी थी हम अपना गाना बजाना बंद करके सब सो गये थे कि अचानक ये शक्स राजश्वय शराप के नशे में थुद हमारे खर के दर्वाजे को तोड़कर अंदर चलाया और कहने लगा शमा कहा है मैंने कहा साथ आधी राज गुजर चुकी है हम भी तो इंसान है हम अपना पेट पालने के लिए गाना गाते हैं हमें भी थो थोड़ा आराम करने दीजिए और कुछ कहे सुने बगार शराब के नशे में वो मेरी बेटी के कमरे में खुच गया मेरी शमा को अपने कंदे पर उठा कर ले जाने लगा मैंने उसे लाग मना किया उसके हाथ जोड़े उसके पाँ पकड़े लेकिन मेरी एक ना सुनी और मुझे छोकर मार कर किरा दिया मेरी बेटी को उठा कर ले गया मैं लुट गई मैं लुट गई सरगार मैं लुट गई रात काफी गुदर चुकी थी हम अपने कुछ दोस्तों के साथ एक पार्टी से आ रहे थे प्रास्ते में गाड़ी पान खाने के लिए रोकी जैसे हम पान की दुकान पर पहुंचे हैं तो चीख ने चिलाने की आवदे सुनाई थी हमने क्या देखा कि ये शक्स नशे में धुत अपने कांदे पर एक लड़की को जबरदस्ति लिए जा रहा था किया आप बता सकते हैं के वो लड़की कौन-ती-जया ज़रूर बता सकते हैं मैं गभ राकर चीख-छीख कर आपनी हो चुकी थी उसी हालत में मुझे आदम्य अपने घर ले गया गर ले जाकर उसे मुझे पटक दिया मुझे मारा और मेरे साथ क्या किया तुम्हार साथ बोला मुझे इस वहशी दरिंदे ने बेह रख कर दिया और में हिजद लूट ली जज साहब ऐसे इंसान पुसदा मिलनी ही चाहिए ज़रो मिलनी चाहिए कुछ जवाब है आपके पास सब की जबाने बिक चुकी हैं सब की जेबें फर दी गई है इसलिए मुझसे खरीद हुए इल्फाज निकल रहे हैं हमें किसी की परवा नहीं है कि करीं हमें कमल पर पूरा भरोसा है वो भी बिक्चुका है मालेक वो भी बिक्चुका है नहीं, कमल कभी नहीं दिख से, बूचिये अपने दिल से, आपकी बेगुनाई का सबूत पैदा करने के लिए क्या किया उसमें, आज में उन से मिलने गया था, मिलने से इंकार कर दिया, जब उनकी तरफ देखता हूं, तो नजरें चुरा लेते हैं, नजरें मुझ चुराता ह जिसके मन में चोड होता है, और चोड का कोई इमान नहीं होता, कोई दोस्त नहीं होता, क्रिवनिया, तुम सच कहरे हो, बरसों से आपका नमत खा रहा हूं, मालिक, जूट नहीं होता है, गवाहों के बैयानात, डॉक्टर की रिपोर्ट और दूसरे सबूत जो सरकारी वकी पेश किये हैं, उन से साफ साहर होता है, कि मुल्जिम राजेश्वर ने शमा को अपनी हवस का शिकार बनाया, उसकी मर्जी के खिराफ उसकी इज़त लूटी, यानि बरादकार किया, इसलिए ये अदालत, मुल्जिम राजेश्वर को जेरे दफा 376 ताजीरात हिंद के तह है, इसके मन में चोर होता है, और चोर का कोई इमान नहीं होता, कोई दोस्त नहीं होता, तहादाँ, को अक्षू। ये जूट और दिखावे के आशु संभाल कर रखिये कमल सहब कभी काम आएंगे शान मेरे जजबाद मेरे दोस्ती है सब दिखावा है फरेव है तालत की छुरी की धार बहुत तेज होती है कि ये कानून की वर्दी पहनने वालों के हाथ हो कि तच्चाई और कानून का खून करवा सकती है कि दोस्त के हाथ हो दोस्ती का खून करवा सकती है जैसे आज हो गया है नहीं शान नहीं कि कमल अपनी जिन्दगी को मौत के हाथ हो बेच सकता है अपना फर्ज अपनी वर्दी अपनी दोस्तिक और इश्वत के गंदे हाथ और दागदार नहीं होने थे सकता यहीं ठोंगर मतकारी करके तुम सारी जिन्दगी दुनिया के सामने इमानदारी और वफादारी का खेल खेल के रहे हो यह तुम नहीं तुम्हारी गंदी आत्मा मूल रही है जो जर्म और पाप की गंदगी में डूप चुकी है अपने गुनाहों पर अलफास के परदे डालने की कोशिश मत करो कमल परदे डालने की जरूवत पड़ती है तुम जैसे जूटे लोगों को तुम्हारा ये तंज तुम्हारा ये इल्जाम एक हिस्यानी बिल है ठीक है एस्पी साथ आज इस तरह हम खरीदने वाले दुश्मनों और पिकने वाले दोस्तों के बीच में मिश कर रहे हैं साथ साल पाद जब हम लौट के आएंगे तो तुम्हें दुश्मनी और बदले की चक्की में इस तरह पीस कर रखतेंगे कि ना तुम जीश सकोगे ना तुम्हें मौत आएगी एक बात और सुन लो आने के बाद हम तुम्हें बताएंगे इस सत क्या होती है और उसे कैसे लूटा जाता है समझ गए आज का तिन आज की तारीख और आज का साविया दर आएए याद रखना आए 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 कर दो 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 मुख़ा मिले की देर उन्हों बाशन देना शुरू कर दिया कि शराब पिना भुरी बात है तो जनाब आज के समाने देशाई साब की बात सुनता को अफ और अरे सुना, सुधा का है, सुधा आती है होगी, अरे कमल, जल्दी से केक काटो, वरना तुम्हारे काटली से पहले हैं, अगर मेरे निये खानाब होगी, यह मैं दात से काट लूगा, दात अभी तरस लिया आपके, एक काम किये, थोड़े रुख जाई, अभी आती होगी जारा पपरो, बोलो, भाया, आज शाम से एक आदमी मेरा पीछा कर रहा है, कौन, वो तो मैं जानती नहीं, लेकिन मैं जहां जाती हूँ, वो दूर खड़ा मुझे घुरता रहता है, उसे देखके तो मेरे हाथ पहुँ काम जाते हैं, हम खुश हुए, मेरा बतल में का हम न जिवा, इसमें तो भीजने माले का नाम ही नहीं है, कैसा दोस्त है जो उसने, वेरे मिनिट, ऐसा कुल दस था तो, कुछ साल पहले भी आ चुपा है, ये फुल किसने भज़े है, साथ दाड़ी वाला एक आदमी लेकर आ है, दाड़ी वाला, कब, अभी थोड़ी देर हुई पूलत में बाहर जरूर लेएंगे तुम जेल से कब छूटे शाम? अरे, अच्छे फूलेस आफिसर लोगों को जेल तु भेज देते हो लेकिन ये भूल जाते हो कि जेल से कोई छूट कर कब आएगा देखो शाम, तुम मुझे गलत मत समझो कमल, तेरी बहन को देखा है, यार बड़ी हो गई है और माशालब तो काफी खूबसूरत निकल आई है क्यों? चलाओ हाथ, रुक्यों गए चलाओ ये तो पुलिस वालों के हाथ है कुछ मि कर सकते हैं जेल विजवा सकते हैं किसी की तकदीर के सितारे तोड़कर अपनी वर्दी पर लगा कर एसपी से एसपी बना सकते है शाम तुम मेरा हाथा चले जाओ शाम जा रहा हूँ एसपी साहब, जा रहा हूँ याद होगा जेल जाजवा वक्त मैंने आपसे कुछ फर्माया था अब मेरा मकसद क्या है तुम अचीता समझ क्या होगे साल की रभ मुभारक हो आने के बाद हम तुम्हें बताएंगे इसद क्या होती है और उसे कैसे लूटा जाता है कमल, क्या बात है कुछ नहीं बहुत परिशान नजर आ रहे हूँ भया, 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 क्या हुआ मुझे याद आ गया, वही आदमी जो मेरा पीशा करता रहता है कौन? राजेश्वन राजेश्वन जेल से छूट कया? हाँ और तुम भूल गे जेल जाने से पहले, उसने तुमें क्या धंकी दी थी? पलिस वालों को तो लोग रोज धंक्या देते है अगर इन धंक्यों से घर जाए तो चीना मुश्किल हो है अगरोःव इन डरोश्किल हो है वालोभववववववववववववववववववववववववe अब मैं तुम्हें घर से बाहर नहीं जाने दूँगे लेकिन भाबी मेरे कल चारिटी प्रूड्रम का क्या होगा आप और भाईया भी तो कल आ रहे हैं वाँ पे क्या है हो कुछ नहीं दिल मेरा आज कहा है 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 सारे यहां अपने प्यारा समा है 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 तैसे नशीली ये शाँ आई है आज तेरे नाँ कुछ नहीं दिल मेरा आज कहा है सारे यहां अपने प्यारा समा है प्या हुआ देवी जी शाँ आई है आज तेरा प्या हुआ देवी जी शिदा को इतनी लंबी ड्रेस पहनने की क्या जरूरती इससे भी छोटी पहन लेती तुम्हारे तो ख्यालात बुड़ापे क्यों हो गएं बेकम क्या अरे बेकम मेरा बस चले मैं तो तुमको बिल्कुल ड्रेसी न पहना का मेरा बतल है कि इससे भी छोटी ड्रेस पहना हूं आज दिने शमा हाई दिनो के आज मिलन खांप रंग है के साँ जमा रोज रो अब ये शाँ ते दिन शेली ये शाँ हाई में आज से एना हाई में आज दिना मुझा नाख सम्हादू फिर भी बैटती जाओ तुम्हारी असम्हार क्या फिर में भी देखो न यारू रुकते नहीं है अगम मेरे दिल मुझ बथा ते दे नशेली ये शाँ आई है आते राँ क्या फिर मुझ बथा कुछ नहीं दिल मेरा आज कहा है तर यहाँ अपने ही त्यारा तमा है क्या फिर मुझता तर ये लुकते राँ क्याँ मुझता ते राँ आते राँ क्यों क्या क्यों क्यों प्युक्न अतिंक हो अच्छीर एल्डा हो कि रिंध व्रिया नन्हीं कि अल्डशके नन्हीं गज। हो खो ताओरे बिन्हीं कि पत्साओ़ rice anne अजंदे हो गित एंग कि प्योर्व घ्यूजी कि रगज मगद। लुप दुप हुआ दुप लुप हुआ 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 नुप टौप लुप कुल… और राहार ख olduğके छेशख ही को फ loud पहाँ पॉगricular कि अपोधी भूआ हैं हुआ है हुआ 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 है दोनी प्हुआ है हुआ हुआ है इस टाए इस ताए मैया मैया सुदाए एस सुदाए सुदाए मत रो ऊपर लो आप शान्त हो जाओ कमाल प्लीज शान्त हो जाओ जल्दवाजी और गुफसे से कोई फैदा ने जो भी कुछ करना है सुच समझ करो अब सर आप नहीं जानते तो समन्न क्या है वो शैतान मेरी पहत कमल तुम कानून को जाने वाले आदमी हो किसी की मन में क्या है इस बलबूते पर तुम कोई कदम नहीं उठा सकते लेकिन सर मुझे बोलने तो पहले उस अदमी ने तुम्हारी बेहन से कुछ कहा हाथ लगाया उसे या छेड़ा उसको तो किस कानून के तहरे तुम उस पर हड़ा डालोगे जब तक वो कुछ नहीं करता तुम उसका कुछ नहीं भी कर सकती हम सोचते हैं यह बंगला अब तुम्हारे ही नाम कर दें सेच कल ही अपने वकील से बात करता हूँ आपक्या वांगी बात इसे बाद कर बळाता हूँ हाँ को डैंगा है कौन है हजीश्वर मक्खन यह बात तु समझ में आती है कि तुमने मुन्नी बाई की जबान साथ लाक में खरीद कर हमारी आजादी चीन ली मौत की तुमने जिसी जिन्दगी को सुला है मौत की तुमने को अपनी आखो से देख रहा मैंने कुछ ने की गिया है मैंने कुछ ने की गिया है ये घर तुम्हारा है, ये बेडरूम तुम्हारा है, ये बेस्तर तुम्हारा है, तुम्हारी खरीद हुई ये शमा जिसे तुम्हें बुजा दिया, इसके सीने में जो जाकू गड़ा हुआ है, उस पर तुम्हारी उंग्लियों की निशान है, नए, नए, तुम्हें फशा र सब्सक्राइब चूटी कवाही देकर लेकिन हम तुम्हारे खिलाब सच्चा सबूत देकर तुम्हें पासी के तख्ते पलट खाएंगे पादी मैं मान गानी जाता मुझे माफ का दे आजे माइड आप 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 प्रूंद नए कमल लोगों के बेयानात और छान बीन से साफ साहिर है कि माखनलाल की मौत में किसी का आप नहीं वो सिर्फ एक्सिडेंट से मरा है जी नहीं सर वो एक्सिडेंट से नहीं मरा उसमें राजेश्वर का यहाथ है यह तुम किस बिना भी कह सकते हो चौकिदार का बयान है कि माखनलाल बहुत तेज रफ़तार में गाड़ी ले जा रहा था हो सकता है गाड़ी काबू से बाहर हो गई और इंपॉसिबल सर राजेश्वर बहुत ही तेज आद्मी है उसकी धोस आद्मियों को बेकाबू कर देती है और बेकाबू आभी गाड़ी पर काबू नहीं रख सकता सर माकरलाल तीजी से क्यों भागा क्या हुआ था उसे वो लड़की कौन है कहां गई करेमिया जब तक हमारा मकसद पुरा नहीं हो जाता शमा को यहीं बंद रखो जेल से रहा होते ही राजेश्वर में पहले वार में माखन सेट को मरने पर मजबूर कर दिया ज़रूर उसके दूसरे वार का निशाना होगी मुन्नी बाही मुझे आपसे बातें कर नहीं मुझे आपसे बातें कर नहीं मुलता है मेरा नहीं मुन्नी पाई नहीं मन्जुला है मेरे साथ आईये राजेश्वर जेल से छूटकर आ गया है राजेश्वर मेरा ख्याल है कि सेट माखनला के खून में भी उसी का हाथ है अब क्या होगा एस्विस आप मेरे आदमियों इस बंगले को चारो तुर से घेर रखा है वो यहां नहीं पहुछबाया था उसे किसी भी तरह यहां नहीं से रोक लीजिए मैंने बड़ी मुश्किल से अपने नाम से मुन्नी बाय का शब्द हटा दिया है शरिफों के पीच अपने आपको शामिल कर लिया है यहां मेरी पिछली जिंदगी के बारे में कोई कुछ नहीं जानता इसे वजह से मेरी बच्ची की शादी एक इजददर घराने में हो रही है अस्वी साहब उसे रोक लेजिए आप कुछ भी कीजिए सुर्फ आज की राम मेरी पिट्टी की शादी हो जाए देखो हमारे आदमी चारों तरफ तैनाथ है वो यहां नहीं आ सकता है अगर पिर भी तुम चाहती हो तो मैं शादी पूरी हो जाने तक रुक निकलेते यह तो मैं रोग थैंक यू अस्वी साहब हलो कौन कमल साहब वन मेनिट हम अलो शेशी अरे अरे तुम्हें रोक यो रही हो क्या हो आसुदा को शेशी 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 ओ मैं कॉर्ट तुम्हें साहब शेशी शेशी शुदा कहा है वह लोग तो दोफेर से कहीं बाहर चले गए साफ भगवान मेरी रक्षा कर मेरी पेटी की जिन्दगी पेचा ले मैं तुस्टे भी इक मुन्दी बाई एक त्वाइफ की आंख में आसू ऐसे लग रहा है जैसे रेगिस्तान में गुलाब के भूल के फिश्बूल बदलता है रंग आस्मा कैसे कैसे हमारे भी है महरवां कैसे कैसे एक गिर्गट की चमरी भी इतने रंग नहीं बदलती जितने रंग तुमने बदले होंगे मुबारक हो मुन्य बाई अब तो तुम मंचुला देवी बन गई हो हां क्या बात है एक शरीफ इजद्दार भोले भाले खांदान के लड़के से मुन्य बाई अपनी बेटी की शादी करने जा रही है अगर उन्हें पता चल जाए कि उनकी होने वाली बहु अभी तो होने वाली है ना प्वेरे उन्हें बाकी हैं अगर उन्हें पता चल जाए कि उनकी होने वाली बहु एक तवाइफ की बेटी है ऐसा मत करना मेरी बेटी माजूम है उसका गाध मत उचाडना फगवान के लिए ऐसा मत करना अच्टिंग बहुत अच्छी सब देती हो उस इन कोड में क्या धाड़े मार मार करो हो तो नहीं होती है और उन साथ लाग के लिए तुमने हमें साथ साल के जेल फेच देए और तुम्हें क्या मालूम था साथ साल यह गुजर जाएंगे मैं सारा इल्जाम अपने तर लेने को तेयार हूँ खानुन ता इस सामने यह कने आप जतना एक पार मेरी बीटे के शादिया जाने दीजिएंगे एक वाय कि सप्धीन नहीं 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 मुनेब्धाय नहीं उन 7 साल को क्या होगा जो हम ने जेल में गुज़ारें वह 06 साल तो तुम वापस नहीं ला सकती है या वो 7 वापस नहीं आसकते हैं तो नहींना पलब डरीक कि bunny अ taken नजुल मत करिए, मत करिए नजुल, मेरे टुक्रे-टुक्रे कर भीची, मुझे माट लिए मगर मेरी बेटे के सिंदकी बरबाद मत करिए, मत करिए, मुझे पर रहम कीजिए, मुझे रहम वहां पर तो अरे कहां गी थे तुम लोग हम लोग तो जिना अंकल कही आ गये थे अप्टों जो फोन किसने करवाया था फोन हमने नहीं तो इसका मतलब तो कमल पना स्झां आंक का पस्पन ही तो करवाया तोस्पन्सने अर्न वाया पसी आएको तो कमल पFIह क oh और्ज ओराल को बस्ष्चन तो और शेसे मने अर्ज शेए-खञे आज करामत हो गए, माते के बिंदिया खो गए आज करामत हो गए, माते के बिंदिया खो गए आज करामत हो गए ते रहू मिलके, वो मुखब चीन दिने तुने मेरे दिल चाहद लुटी अर्मा लुटी दिल लुट गया मैं हो गई आप देखनाच खरामत हो गई माते के बिंदिया खुँगी हो हो दुनिया बे वपा अब क्या हो गई के सहुए दू पचक्ष लुद। क्या बताओं क्या मेरे दिल का की रादा है जो न चाहा था वो शोला दिल में जागा है क्या बताओं क्या मेरे दिल का ही रादा है जो न चाहा था वो शोला दिल में जागा है अब तू जले यह मैं जलू अब जो भी हो युमी जही या, आज क्यामत हो गयी मान दे के बिंदिया हो गई हो हो दुनिया बेवफा अब क्या हो या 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 क्या होगा ये अब देखला अब ये हाथ बंदे नहीं है राजिश्वर छूट चुके हैं क्योंकि मैंने इस तीफे की कैंची से खानून की रसी को काट डाला है सब लोगे जगा खाली कर दो अब आज फैसला सिर्फ मेरे और इसके पीछे सब ये जगे कर दो कर दो दंद एंग झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो च कर दो जो ऑंग औरली है कि मारे तिर अहुंटन कि आओ मेरे साथ कि पार थे आप क्यों इस्थिफा कि यह कागस का टुकुळा इस्थीफा नहीं बलकि तुम्हारी बर्बादी का पर्वाना है तुम अपना दिमाख अपने होश और तुम्हारे जहन को सिर्फ राजेश्वर चाहे हुआ हाँ हाँ मुझे कुछ याद नहीं मेरे दिमाग में सिर्फ राजेश्वर चाहे हुआ है सर कमल I'm sorry sir मगर ये मेरी बेहन की इज़त और जिंदगी का सवाल है कासम उस भर्दी की जिसे पहन के मैं जिंदगी भर कानून और सच्चाही के रास्ते पर चलता रहा हूं जब तक मैं राजेश्वर को कमल तुम क्या समस्ते हो सुदा सिर्फ तुमारी बेहने मेरी कुछ नहीं लगती कमल सुदा मेरी बेटी के तरह है और तुमारी इज़त मेरी इज़त है पहले मैं भी यह समस्ता था कि माखन की मौत मैंस एक एक्सिडेंट से हुई है लेकिन मुनी भाई के साथ से के बाद मुझी यकिन हो गया है कि इन दोनों केसिस के पीछे राजेश्वर का ही हाथ है इससे पहले कि वो कोई तिसरी हर्कत करे मैं बहुत जल्द उसकी गरफतारी का बारे निकल वाने जा रहा हूं राजेश्वर की फिकर शशी और सुधा दिन रात क्यों बेचैन रहे जहां कि नमोने ऐसी जगह भेज दो जहां राजेश्वर का खौफ राजेश्र की फिकर इन्हें परेशाना करें सेनासा आपके फार में तुम लो बिलकुल बेफिकर नहीं गोंगे मगर तुम्हारे बगेर हमारे दिल नहीं लगेगा भाया पगली मेडल तुम्हारे यह कमी तभी माहसूस में लेगा रखो रहा जलो जल्दी करो तेर वो रहे हैं अफना ख्याल करल हमने टेज़ पने लुप हमने नहीं चुप कॉप टेज़ कर दो कि हमने कर दो कि अलो कमल कैसे हो तुम लोग हां हम बिल्कुल खैरियत से हैं ये जगे भी सुरक्षित है आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए हां भाया आप बिल्कुल फिकर मत करना अपने सारे काम काज निफ्टा कर वहां पहुंचता हो अपना ख्याल रखना भाय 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 यह लो राजश्वर की गरिफ्तारी का वारेंट उसे अभी इसी वक्त गरिफ्तार करना है सब्सक्राइब झाल सब्सक्राइब गरिफ्तारी के अपना है अब जो अब जो रखना है एखना काम कामरी मेंगे एखना प्रच्वर के है अबैल दोंबर? 416 अप्रीटर गुद्धिय। अप्रीटर बूर्निगा दिए पिकमल है लाइनिंग गुर्टि लोग्षाट लोग्षाट है जोग्षाट जोग्षाट हम तुम्हारे शीडिये तोस्त आपकी बर्बादी से प्यार करने वाले राजेश्वर बोल रहे हैं अपनी जवान और खुब्सुरत बहन की हिपाज़त के लिए आदमियों को जो दिवार आपने खड़ी की थी उसे तरिये मत हमने उन्हें जान से नहीं मरा सिर्फ बेहोश किया है पमल पदले की जंग शुरू हो चुगी है जिन्दगी की वो शर्मनाक साथ साल जो मैंने जेल में काटे हैं उसे गहीं ज्यादा शर्मनाक और दहशे तंगेस सजा मैं तुम्हें दोगा जिन्दगी का एक एक पल तुम्हारे लिए चीना मुश्किल कर दोगा बड़ हो युगी है तुम्हें मेरे पती से बदला लेना है ना, उसके खांदान से बदला लेना है, मैं तुम्हारे सामने खड़े हूँ, मुझ से बदला ले लो, लेकिन सुधा को छोड़ दो सुधा को छोड़ दो, जानती हो तुम क्या कहरे हो जानती हूँ एक हिंदुस्तानी लड़की जब दुलहन बनकर अपने पती के घर चलियाती है तो दिल में इकरार कर लेती है कि उसके पती के लिए या उसके खांदान की इज़त के लिए अगर उसको जान भितेनी पड़ जाए तो कभी इंकार नहीं करेगी आज मुझे अपना धर्म निभाने का मौका मिला है कमल की दुश्मनी का बदला मुझ से ले लो लेकिन सुधा को छोड़ दो प्लीज सुधा को छोड़ दो जए उसे छोड़ दो मेरे जीते जी तुमारे नाभागा तुसे नहीं चुएगे चोड़ दो कुछ पादा चाला? को इंफोमेशन नहीं है सार कमल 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 सुधा को ले गया सुधा को ले गया सुधा को बचा ले की बहुत खोशिश की बहुत खोशिश की बहुत खोशिश की पर उस बच्ची को बचा ले की लिए पले आपने आप तुको खा ले गया नहीं शुषी नहीं आजी शुव सुधा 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 मगर तुम्हारे बगेर हमारे दिल नहीं लगेगा भाईया यह भाईया का मेडल अपने पास रखो यह तुम्हें भाईया के कभी महसूस नहीं होने देगा करेंगे थे स्थक्षक्ष्ण करेंगे करेंगे आज से तुम यहीं रहोगी कालिया मैं जानता हूँ राजेश्वर कमल की बेहन को लेकर कहां गया है पड़ी मुश्किल से जगह का पता लगाया है कहां है समझ गया कितना चाहिए दो लाख तौनों का एक-एक मन्जूर है जगह का नाम वही जंगल वाली कोटे जहां राजेश्वर अपना माल चुपाया करता था यह लोग तुम्हारा पैसा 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 झास ध्या ध्या तौन कर दो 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 कर कर दो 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 कि अग। सुधा, यह खुन के धब्बे, खुन के धब्बे अपने जिसम से हटा दो सुधा मैं, मैं किसी लड़की के जिसम पर खुन बरदाश्ट नहीं कर सकता मेरा बस चले, तो मैं हर खुनी का खुन कर दूँ ताके कोई किसी की मजबूरी, किसी की प्यार का खुन ना कर सके जिस तरह मेरे प्यार का खुन हुआ है, मेरी गीता का खुन हुआ है गीता? कौन गीता? गीता मेरी जिन्दगी की किताब का सबसे खुबसूरत बनना है इतना खुबसूरत कि शायद उसे बनाने वाला बनाने के बाद देखता ही रह क्या होगा तुम्हारे भाई ने शमा की इजट लूटने का जूटा इल्जाम लगाकर मुझे इंसान से हैवान बना दिया कमल जो मेरे लिए दुनिया में सब कुछ था वाएद एक शक्स मेरे दुख दर्द को समझता था मेरे दिल की हर्जा हम की मरहम था अगर वो एक बार भी कह देता कि शाम मुझे तेरा सर चाहिए अगर तेरा सर मैं कानून के कदमे में डाल दूँगा तो मेरे सर जमाने भर में उचा हो जाएगा कीता की कसम सुधा मैं अपना सर उसके कदमे में डाल देता खेर छोड़ो शायद मेरी ही तक्दीर बदनसी भी किसाही से लिखे गई है तो मुझे मेरा प्यार चिंगे मेरा दोस्त मुझे चिंगे कमल से बदला लेने के लिए में आज तक जो भी वर्टा तुम्हार साथ किया है उसके कि मुझे अपने आपक गेना रही है कि मुझे माफ कर दो सुधा मुझे माफ कर दो और अपने भाई के पास लॉट जाओ वा वा वा-वा-वा-वा मुझे शिकार सिखाने वाला शिकारी आज खुदी घायल पड़ा है राजेश्वर तुमसे और इस लॉंडिया के भाई से पुराना हिसाब किताब चुकाने का इससे अच्छा मौका मुझे फिर कभी नहीं मिलेगा प्रुम मिलेगा रार लिकार्पव प्रुम मुझे तुमसे यGUारा लोर वाई सिर्चा अब झा राब कि यह और कि दोसूं करो जब लेखIfya ख बने आम खराशए हो क sweating, हमिक भी जाटिर, कि विर्न रिव़िज़री कि अ만 खिरिध कहा कहिए और, कि षjadi करें आम खराशा कि अर भूछ होग शोग तो एमकान दोरा व मासं उनकी आम झाल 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 मेरे सामने से हट क्या सुथा आज मैंसे सिंदा ने छोड़ूँगा नहीं भाया झाल ये क्या तुम बहागए तुम ने तुम ने तुम्हारी तहन के लिए तुम्हारी तहन के लिए बचाये उसे बेयात्र होने से बचाया उसकी भलाएं का मतला तुम ने यह दिया इसने मेरी हिसन भुजाए इंसन नहीं पेफ़ा है पेफ़ा इसने मेरी हिसए पेफ़ाए दोस्ती वो चराव है जो जलता ही रहेगा बुझाना चाहे जमाना बुझा न सकेगा